हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ट्यूटोरियल क्लासेस पे। आज मैं आपके लिए भारत के मिट्टी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, धरातल, धरातल का ऊपरी हिस्सा जिसमें पेड़ पौधा उगते हैं मिट्टी कहलाती है। ठीक है, धरातल का ऊपरी हिस्सा जिसमें पेड़ पौधा उगते हैं मिट्टी कहलाती है। यह एक लैटिन शब्द सोलोन से बना है। सोलोन का अर्थ फर्श होता है। ठीक है, सोलोन का अर्थ फर्श होता है। मिट्टी का संगठन ह्यूमस कार्बनिक पदार्थ पाँच से दस परसेंट, खनिज पदार्थ चालीस से पैंतालीस परसेंट, जल पच्चीस परसेंट, वायु पच्चीस परसेंट। मिट्टी में सबसे ज़्यादा खनिज क्वार्ट्ज है। क्या है? मिट्टी में सबसे ज़्यादा खनिज क्वार्ट्ज है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला टॉपिक है, जैसे कि मिट्टी आठ प्रकार के होते हैं। ठीक है, कितने प्रकार के होते हैं? मिट्टी आठ प्रकार के होते हैं। सबसे पहला जलोढ़ या दोमट मिट्टी। जलोढ़ या दोमट मिट्टी, यह मिट्टी भारत के सबसे ज़्यादा क्षेत्र में फैली है। ठीक है, इस मिट्टी का निर्माण गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, कृष्णा, गोदावरी के निरपेक्ष से हुआ है। इस मिट्टी में चूना पत्थर और पोटेशियम ज़्यादा है, परंतु नाइट्रोजन और फास्फोरस कम है। ठीक है, चलिए जैसे कि आगे है, नवीन जलोढ़ मिट्टी को खांदर कहते हैं, जबकि पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं। ठीक है, यह मिट्टी धान के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है। इसके अलावा गेहूं, गन्ना की खेती भी होती है। चलिए अगली दे, अगला देखते हैं लाल मिट्टी के बारे में। ठीक है, दूसरा है लाल मिट्टी। भारत की दूसरी विशाल मिट्टी लाल मिट्टी है। इस मिट्टी का निर्माण ग्रेनाइट प्लस नीस चट्टान के टूटने से हुआ है। इस मिट्टी में इस मिट्टी में एल्युमिनियम ज़्यादा है और लौह ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल होता है। लौह ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल होता है। ठीक है, इस मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस कम होता है। भारत में सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में लाल मिट्टी पाई जाती है और इसके अलावा आंध्र प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में लाल मिट्टी पाई जाती है। यह मिट्टी दलहन के लिए उत्तम मानी जाती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं तीसरा, काली मिट्टी। ठीक है, काली मिट्टी, काली मिट्टी का निर्माण बैसाल्ट चट्टान से हुआ है। ठीक है, इसे रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। इस मिट्टी में एल्युमिनियम और मैग्नीशियम, ठीक है, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम ज़्यादा है, नाइट्रोजन और फास्फोरस कम है। इस मिट्टी का विस्तार महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटक में सबसे ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा यह मिट्टी महाराष्ट्र में पाई जाती है। ठीक है, जो काली मिट्टी है ये सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में पाई जाती है। यह मिट्टी कपास के लिए उत्तम मानी जाती है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं लेटराइट मिट्टी।
तो लेटराइट मिट्टी है, यह मिट्टी ईंट के समान है। इस मिट्टी का ज़्यादा विस्तार पश्चिमी घाट के मालाबार क्षेत्र, असम और पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। इस मिट्टी में काजू, नारियल, कहवा, कॉफ़ी और चाय की खेती होती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं मरुस्थलीय मिट्टी, ठीक है। पांचवा है मरुस्थलीय मिट्टी। यह मिट्टी राजस्थान के मरुस्थल क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। इस मिट्टी में ज्वार, बाजरा और सरसों की खेती होती है। छठा देखते हैं पर्वतीय मिट्टी, ठीक है। पर्वतीय मिट्टी है, यह मिट्टी हिमालयी मिट्टी कहलाती है। इस मिट्टी में सेब का उत्पादन ज़्यादा होता है। इस मिट्टी में सेब का उत्पादन ज़्यादा होता है। चलिए अगला देखते हैं सेवन नंबर, दलदलीय मिट्टी। इस मिट्टी को मैंग्रोव मिट्टी भी कहते हैं। इस मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ ह्यूमस सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। अगला है आठ नंबर, ठीक है। आठवां है लवणीय मिट्टी। इसमें सोडियम और पोटेशियम, पोटेशियम कार्बोनेट और सल्फेट मौजूद है, यानी इसमें पोटेशियम, सोडियम कार्बोनेट, सल्फेट मौजूद है, ठीक है। इस मिट्टी में आंवला, जामुन का उत्पादन होता है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए। जय हिंद, जय भारत।